दोस्तों आपने ये वीडियो देख लिया होगा, तो इस वीडियो में आप अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो हम गीले बालों पर आपने देखा होगा कि हम आयनिंग घुमा रहे हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं है, ये कोई आयनिंग मशीन नहीं है, ये एक्चुअली एक अलग टाइप की ट्रीटमेंट है और आज के इस वीडियो में आपको यही ट्रीटमेंट मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपको इसे सीखना या समझना है तो इस वीडियो को एंड तक और ध्यान से ज़रूर देखिए। दोस्तों मैं Ajay from Infinity Salon Education आपका स्वागत करता हूँ आज की इस ट्रेनिंग वीडियो में। और दोस्तों आज की इस ट्रेनिंग वीडियो जो है इसमें जो मैं ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ, इस ट्रीटमेंट को हम कहते हैं ultrasonic hair treatment, या एक तरह की ये थेरेपी भी आप इसे कह सकते हो। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और साथ में बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेज से भरे वीडियो आप मिस ना कर सकें। और हमारे चैनल पर और भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो मुझे लगता है आपके लिए काफ़ी यूज़फुल या काम के हो सकते हैं, तो उन्हें भी जाके ज़रूर देखिए। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं आज का ये ट्रेनिंग वीडियो। जैसे दोस्तों मैंने पहले ही कहा कि आज का जो ये ट्रेनिंग वीडियो है इसमें हम बात करने वाले हैं एक hair treatment पर, और इस hair treatment का नाम है ultrasonic hair treatment या थेरेपी। और ये ट्रीटमेंट या थेरेपी आपको समझनी है तो इसे मैंने छोटे छोटे पॉइंट्स में ब्रेक किया है और मैं पॉइंट वाइज आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि एग्जैक्टली ये ट्रीटमेंट क्या है और इसके लिए आपको क्या क्या इक्विपमेंट्स की भी ज़रूरत है और प्लस ये ट्रीटमेंट किस तरह से करनी है। तो सबसे पहला पॉइंट, ये जो hair treatment है इस ट्रीटमेंट का नाम है ultrasonic hair treatment. ये कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं, बल्कि ये ऐसी ट्रीटमेंट है जिसकी मदद से हम प्रोडक्ट को, यानी कोई भी हेयर प्रोडक्ट को बालों के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट कर सके, ताकि वो जो प्रोडक्ट में जो न्यूट्रिशन है वो बाल अच्छी तरह एब्जॉर्ब कर ले। यानी ये ट्रीटमेंट याद रखिए, कोई स्पेशल या अलग प्रोडक्ट नहीं इसके लिए, या कोई आप अलग टाइप का प्रोडक्ट आपको यूज़ नहीं करना। आपका जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसी को बालों के अंदर डीपली या अच्छी तरह पेनिट्रेट करने की ये ट्रीटमेंट है। अब बात करते हैं कि ये ट्रीटमेंट कैसे पॉसिबल है या किस तरह से ये होता है, और ये होता है इस टूल की मदद से। यहाँ पर देखिए ये आपका है, ये दिखने में तो आपको आयनिंग मशीन जैसी लग रही है, लेकिन ये एक्चुअली अल्ट्रासोनिक टूल यानी एक अलग टाइप की मशीन है जिसकी मदद से हम कोई भी प्रोडक्ट को बालों के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट कर सकते हैं। ये देखिए इस मशीन को, ये मशीन आपको सिमिलर आपके आयरन मशीन के जैसे दिखती होगी, लेकिन ये आयरन मशीन नहीं है, ये है अल्ट्रासोनिक इंफ्रारेड मशीन। और ये मशीन बेसिकली क्या करती है, आप जो प्रोडक्ट बालों को लगाते हो वो प्रोडक्ट को बालों के अंदर पेनिट्रेट करने में मदद करती है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको एक दिखाई दे रही है, ये रेड कलर की प्लेट है, इसे हम कहते हैं इंफ्रारेड प्लेट। और ये जो ऊपर वाली आपको प्लेट दिख रही है, यहाँ पर देखिए सिल्वर जो आपकी प्लेट दिख रही है, ये आपकी अल्ट्रासोनिक प्लेट है और ये दोनों प्लेट की मदद से आपका प्रोडक्ट बालों के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट होता है। बाकी वो कैसे वर्क करता है मैं इसके बारे में भी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखिए इस मशीन को, यहाँ इस मशीन में कोई भी टेम्परेचर का ऑप्शन नहीं होता है, सिर्फ यहाँ पर एक बटन होता है ऑन ऑफ का। ये देखिए ये मशीन को मैंने ऑन किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो रेड लाइट है और ऊपर आपकी सिल्वर प्लेट। और यहाँ पे देखिए मैं इस पर हाथ भी रखता हूँ, यहाँ पर मुझे कोई भी हीट नहीं लग रही, यानी ये कोई हीटिंग वाली मशीन नहीं, याद रखिए। आप इस पर कभी भी हाथ लगा सकते हो, यहाँ पर आपको कुछ शॉक नहीं लगेगा, ना ही आपको गर्म लगाई देगा। यहाँ पे देखो ऊपर भी मैं हाथ लगाता हूँ, यहाँ पर भी देखिए कुछ नहीं हो रहा है मुझे। ये आपकी कूल ट्रीटमेंट होती है, एक तरह की कोल्ड हेल्थ थेरेपी जैसा भी आप कह सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये मशीन किस तरह से काम करती है या ये मशीन का एग्जैक्टली काम क्या है। दोस्तों सबसे पहले याद रखिए, हम जो बालों में प्रोडक्ट लगाते हैं उसमें छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं, यानी छोटे छोटे कण जैसे बोल सकते हैं आप, कण होते हैं। तो जब भी हम ये मशीन यूज़ करते हैं, ये क्या करती है बेसिकली आपके जो मॉलिक्यूल्स है उसको और छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करती है ताकि वो प्रोडक्ट आपके बालों के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट हो। यहाँ पर देखिए दोस्तों इस मशीन को, मैं अब इस मशीन के थ्रू आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये ट्रीटमेंट एग्जैक्टली क्या काम करती है। यहाँ पर देखिए मशीन को, यहाँ पर मैं एक पानी का ड्रॉप डाल देता हूँ, ये आपको दिख रहा है पानी का ड्रॉप। अब देखो ये मशीन को मैं प्रेस करता हूँ, ये दिख रहा है आपको धुआं आ रहा है थोड़ा सा। यानी इसने क्या बेसिकली किया कि आपका जो पानी के मॉलिक्यूल, देख बड़े मॉलिक्यूल को इसने छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक किया। और ये देखिए यहाँ पर हाथ में लगाता हूँ, मुझे यहाँ बिल्कुल भी हीट नहीं लग रही है, ना ही कुछ शॉक लग रहा है। यानी ये मशीन का बेसिकली काम क्या है कि एक बड़े मॉलिक्यूल्स को छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करना ताकि वो प्रोडक्ट या वो मॉलिक्यूल्स आपके बालों के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट हो जाए। यानी एक तरह की एक याद रखिए कोल्ड प्रेस मशीन है जो बड़े मॉलिक्यूल्स को छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करते हैं। आपका सपोज एक प्रोडक्ट कोई इस साइज़ का है तो उससे वो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं ताकि वो प्रोडक्ट आपके बालों के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट हो। I hope दोस्तों आपको ये जो अल्ट्रासोनिक टूल है या जो मशीन है कोल्ड प्रेस मशीन, ये किस तरह से यूज़ करनी है ये आपको पता चल गया, इसका काम क्या है ये पता चल गया होगा। अब हम देखते हैं कि ये प्रोडक्ट या ये जो आयनिंग मशीन है या ये कोल्ड प्रेस मशीन है ये आपको कब यूज़ करनी है या किस ट्रीटमेंट के साथ इसे यूज़ करना है। दोस्तों ये जो मशीन है that is ultrasonic tool या ultrasonic Cold Press Treatment या टूल, ये आपको किस किस प्रोडक्ट के साथ यूज़ करना है। दोस्तों इसे आप hair स्पा के साथ यूज़ कर सकते हो, केराटिन के साथ यूज़ कर सकते हो, सिस्टीन के साथ यूज़ कर सकते हो। इवन आप बालों पे जब ऑयल लगाते हो तो ऑयल के साथ भी यूज़ कर सकते हो।
या इतना ही नहीं, आप सपोज हेयर वॉश करते हो, हेयर वॉश करते वक्त आप कंडीशनर या मास्क लगाते हो आप और चाहते हो कि वो मास्क या कंडीशनर आपके बालों के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट हो, तो आप इस टूल का या इस मशीन का यूज़ कर सकते हो। बाकी जैसे मैंने पहले ही कहा कि इसके लिए आपको कोई अलग से प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपके पास ये मशीन होनी चाहिए। बाकी चलो हम प्रैक्टिकली देखते हैं कि किस तरह से हम ये मशीन का यूज़ करेंगे फॉर हेयर स्पा, यानी हेयर स्पा के साथ हम कैसे ये अल्ट्रासोनिक ट्रीटमेंट करेंगे। और उस ट्रीटमेंट को हम लोग ने नाम दिया है ultrasonic hair spa treatment.
दोस्तों ये देखिए आपकी अल्ट्रासोनिक मशीन, और इस मशीन को आपको बालों में घुमाना है। यानी आपका जो प्रोडक्ट है, एग्जांपल आपने स्पा की क्रीम लगाई है तो स्पा की क्रीम लगाने के बाद इसको आपको बालों पर घुमाना है। ये देखिए मैंने मशीन को ऑन कर दिया है। अब मैं यहाँ पर सेक्शन लेके उस मशीन को, ये अल्ट्रासोनिक मशीन को उस बालों पर घुमाने वाला हूँ। कैसे घुमाने वाला हूँ उसे देखिए। ये देखिए मैंने सेक्शन लिया और ये मशीन को मैंने ऑन करके बालों पे घुमा रहा हूँ। आपको यहाँ देखिए कोम बीम कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, आपको सिर्फ इसे बालों पर अच्छी तरह घुमाना है। एटलीस्ट आपको 5 to 10 repetition रखनी है इसकी। आपको यहाँ छोटे छोटे सेक्शन लेने की भी ज़रूरत नहीं, जैसे आप आयनिंग करते वक्त छोटे सेक्शन लेते हो वैसे आपको छोटे सेक्शन लेने की ज़रूरत नहीं। आप थोड़े से बड़े बड़े अराउंड से लाइक 2 इंच के सेक्शन ले सकते हो। सिर्फ आपको याद रखना ये मशीन को आपको कम से कम 5 to 10 times बालों पर घुमानी है। बाकी किस तरह से घुमानी है इसे देखिए। और जैसे मैंने पहले कहा कि ये मशीन बेसिकली क्या करती है, आपके जो बालों में प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट को ब्रेक डाउन करके आपके हेयर के अंदर अच्छी तरह पेनिट्रेट करती है। बाकी आपकी जो नॉर्मल स्पा की प्रोसीजर होगी वो सेम होगी, सिर्फ इसमें आपकी एक एक्स्ट्रा प्रोसेस ऐड होगी, that is ये अल्ट्रासोनिक आयन मशीन यूज़ करना।
सो फ्रेंड्स, कैसे लगी आपको ये ultrasonic hair treatment? I hope दोस्तों आपको ये ज़रूर पसंद आई होगी। अगर दोस्तों ये वीडियो और ये ट्रीटमेंट आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और साथ में बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको ऐसे ही नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और एक बात, आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हो। आपको नीचे देखिए यहाँ पर हमारा Instagram और Facebook का हैंडल भी मिल जाएगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कोई और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.